ये वाली anda curry दूसरी वाली anda curry से बिल्कुल डिफरेंट है, white gravy है और प्रोसेस बिल्कुल डिफरेंट है। तो welcome है आपका Samad's Kitchen में। यहाँ पर मैंने अंडे उबालने के लिए रख दिए हैं और साथ में एक पतीली में एक कप पानी, चार हरी मिर्च और दस ग्यारह काजू उबलने के लिए रखे और उसमें एक बड़ी प्याज बारीक कटी हुई डाल करके उबाल लेंगे जब तक ये सारी चीज़ें सॉफ्ट नहीं हो जाती हैं। तो करीब पाँच मिनट का टाइम लगेगा। ठंडा करने के लिए रख देंगे। अब एक कढ़ाई में मैंने तेल लिया है, तो तीन चार बड़े चम्मच तेल लिया है। इसमें भी दस ग्यारह काजू डालेंगे और काजू को फ्राई कर लेंगे। काजू को हमें गोल्डन होने तक फ्राई करना है। ध्यान रखिएगा, काजू अचानक से एकदम से जब फ्राई हो जाते हैं तो जल जाते हैं, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। और इसी बीच मुझे जो नए फॉलोअर्स हैं वो बता दें कि आप कहाँ से देख रहे हैं वीडियो। तो यहाँ पर प्याज भी ली है मैंने, मीडियम साइज़ की, इसको स्लाइस कर लिया है, ब्राउन होने तक तल लिया उसी तेल में। अब तेल को, प्याज को भी निकाल लेंगे और इस तेल को भी हम बाद में यूज़ करेंगे। तो प्याज और तला हुआ काजू हल्का सा ठंडा हुआ, अब ग्राइंडिंग जार में डालेंगे इसको और पानी डाल करके इसका एक बारीक सा पेस्ट तैयार करेंगे। तो काजू पीसने में पानी थोड़ा सा ज़्यादा लगता है और अब इसको जार को थोड़ी देर तक चलाएंगे क्योंकि हमें काजू का एकदम बारीक पेस्ट चाहिए, इसके चंक्स बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और अब इस पेस्ट को निकाल करके रख लेंगे और जार में मैंने थोड़ा पानी डाल करके भी पेस्ट को निकाल लिया क्योंकि काफ़ी सारा लगा था, इसको बाद में इस्तेमाल करेंगे। अब ये जो हमने प्याज, हरी मिर्च और काजू डाला था वो भी ठंडा हो गया है और इतना हो गया है कि अब हम इसको पीस सकते हैं। तो उसी पानी के साथ इसको पीसेंगे, पानी को बिल्कुल भी डिस्कार्ड नहीं करना है, पानी यूज़ करेंगे और इसका भी पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो इसमें हम कोई भी हल्दी, लाल मिर्च, धनिया ये सब चीज़ें इस्तेमाल नहीं करेंगे, रेगुलर मसाले यूज़ नहीं होने वाले हैं। बहुत ही स्पेशल anda curry है हमारी। मसाला हो गया तैयार। अब अंडे भी उबल गए हैं और नौ अंडे लिए मैंने यहाँ पर। एक फोक की मदद से इनमें को भी ऐसे प्रिक कर देंगे जिससे अंडे हमारे अच्छी तरह फ्राई हों और पॉप ना करें तलते टाइम। तो बस सारे अंडों को फ्राई करेंगे और इस तरह से कढ़ाई घुमा देना तो इवनली फ्राई हो जाते हैं और बढ़िया से हमें कर लेना है। तो सारे अंडे फ्राई हो गए हैं, अब इनको निकाल करके साइड में रखेंगे। और अब उसी तेल में, उसी कढ़ाई में दो छोटी इलायची डाली मैंने, एक बड़ी इलायची और आठ दस काली मिर्च, स्याह ज़ीरा है ये, ज़ीरा डाल दिया एक, एक चम्मच छोटा और इनको थोड़ी देर चटकने देंगे। तेज़ पत्ते डाल दिए दो और दालचीनी। इनको जब तक खुशबू नहीं आना शुरू हो जाती जब तक फ्राई कर लेंगे। और अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे दो चम्मच भर करके।
इसको भी भून लेंगे तो हमें कोई भी कलर वाली चीज़ नहीं डालना है, तभी इसकी white gravy तैयार होगी। और अब ये जो मसाला था हमारा, प्याज, लहसुन और सॉरी, प्याज और हरी मिर्च, काजू वाला, उसको डाल दिया, अच्छी तरह से मिलाएंगे और नमक डालेंगे। तो यहाँ पर मैं पीली मिर्च पाउडर यूज़ कर रही हूँ और दो चम्मच डाला मैंने। इसका, इससे कलर थोड़ा क्रीमिश आएगा और टेस्ट भी थोड़ा सा डिफरेंट होता है इसका, लाल वाली मिर्च से अलग होता है थोड़ा टेस्ट। और इसको डालेंगे, आसानी से मिल जाती है ये जनरल स्टोर पर। और पका लेंगे पाँच से सात मिनट जब तक तेल ऊपर नहीं आता। तो अब सारा ऑयल ऊपर आ गया है और अच्छी क्रीमी सी हमारी ग्रेवी तैयार हो रही है। अब जो ये फ्राई करके काजू और प्याज का पेस्ट बनाया था उसको भी डाल दिया, मिलाएंगे अच्छी तरह से और बहुत ही रिच क्रीमी ग्रेवी हमारी तैयार हो रही है। ये पानी डाल देंगे, पानी के साथ पकाएंगे, एक उबाल आ जाए और बस, तो इस तब तक इसको हम पकाएंगे। तो देख रहे हैं बिल्कुल restaurant style बहुत ही स्पेशल सी करी तैयार हो रही है अपनी। और अब अंडे डाल देंगे इसमें, हल्के हाथों से चलाएंगे जिससे अंडे टूटे नहीं। और बताइएगा मुझे आपको रेसिपी कैसी लग रही है, ज़रूर कमेंट करिएगा। और यहाँ पर देखिए ग्रीन चिली डाल दिया है और जिसके मैंने बीज निकाल दिए थे, और साथ में कसूरी मेथी डाली है बिल्कुल थोड़ा सा फ्लेवर के लिए, और आधा चम्मच गरम मसाला, that's it. इसको हल्के हाथों से मिला देंगे और अब इसको सिर्फ दो मिनट तक पकाएंगे क्योंकि ऑलरेडी हमारी सारी चीज़ें पकी हुई हैं, मसाला भी अच्छी तरह से भुन चुका है। तो बस ढक कर के इसको सिर्फ दो मिनट धीमी आंच पर पकाएंगे। दो मिनट हो गए, गैस बंद कर दी मैंने। और अब बिल्कुल restaurant style इसमें थोड़ा सा बटर डाल देंगे, थोड़ी देर के लिए बंद करेंगे और ये तैयार हो गई हमारी बिल्कुल restaurant style anda curry white gravy में, जो कि बहुत ही यमी बनी है। और इसको आप नान, कुलचा, बटर नान या फिर रोटी पराठे के साथ खाइए, बहुत ही ज़बरदस्त लगेगी। और मुझे अपना फीडबैक दीजिए और बताइए अगली रेसिपी आप क्या देखना चाहेंगे। Keep watching Samad's Kitchen. Thank.